Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है friends origin of Indian rivers. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको भारत के जितने भी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं उनके ओरिजिन पॉइंट्स के बारे में पढ़ाने वाला हूं और मैं आपको मैप के थ्रू भी इन रिवर्स के ओरिजिन पॉइंट्स के बारे में समझाऊंगा ताकि आपको ये अच्छे से इसी वीडियो में याद हो जाएं। और मैंने सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। Where does Indus River originates? Correct answer is option B, Mansarovar Lake in Tibet. तो फ्रेंड्स ये जो इंडस रिवर है ये तिब्बत के मानसरोवर लेक से निकलती है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से अब मैं आपको बताता हूँ। तो ओरिजिन जो है फ्रेंड्स डिटेल में आपको बता देता हूँ। तो जो ग्लेशियर्स हैं फ्रेंड्स तिब्बत में, वहाँ पे लेक मानसरोवर है और उसके नियर सानो खयाब एक जगह है, वहाँ से ये जो इंडस रिवर है ये निकलती है। और ये एस्चुरी है इसकी, यानी कि इसे हम कहते हैं माउथ भी कहते हैं फ्रेंड्स, कि कहाँ जाकर गिरती है। तो ये falls in the Arabian Sea. तो एस्चुरी है इंडस रिवर की अरेबियन सी, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ इसकी लोकेशन। तो ये है फ्रेंड्स इंडस रिवर, तो ये तिब्बत से निकलती है यहाँ से। तो यहाँ से ये तिब्बत से निकलकर मानसरोवर लेक से इंडिया से होते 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 फिर पाकिस्तान में एंटर करती है। तो पाकिस्तान में एंटर करते ही ये फिर आगे चलकर अरेबियन सी में फॉल कर जाती है। तो ये इसका एस्चुरी पॉइंट है, ये आपको याद रखना है, एस्चुरी पॉइंट है। और यहाँ से ये निकलती है, ओरिजिन है ये इसका। तो फ्रेंड्स इंडस रिवर ये जो है ये पाकिस्तान की नेशनल रिवर भी है, ये आपको याद रखना है, नेशनल रिवर ऑफ पाकिस्तान। और इसी रिवर के ऊपर फ्रेंड्स इंडिया और पाकिस्तान के बीच में इंडस वाटर ट्रिटी भी हो चुकी है, यहाँ पे आपको लिख देता हूँ इंडस वाटर ट्रिटी। तो इसमें फ्रेंड्स जो इंडस रिवर है और इसकी जो पांच ट्रिब्यूटरीज हैं मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। ये जो इसकी इंडस रिवर है प्लस इसकी जो पांच ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे कि ये ब्यास, सतलुज, रावी, चेनाब और झेलम। तो इनके डिवाइडेशन किया हुआ है कि पाकिस्तान कौन से रिवर्स को यूज़ करेगी। तो जो पाकिस्तान है वो वेस्टर्न रिवर्स को यूज़ करती है, जैसे कि चेनाब, झेलम और इंडस। तो ये तीन रिवर्स जो हैं इसके वाटर का यूज़ पाकिस्तान करेगी। और जो इंडिया है वो रावी, ब्यास और सतलुज जो ईस्टर्न रिवर्स हैं उनका यूज़ करेगी इंडिया। तो ये ट्रिटी भी आपको याद रखनी है। और ये ट्रिटी फ्रेंड्स 1960 में हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। तो इंडिया के थे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू इन्होंने साइन किया था ट्रिटी के ऊपर, और पाकिस्तान के थे आयूब खान प्रेसिडेंट। तो ये भी आपको याद रखनी है इन्फॉर्मेशन। एक ही क्वेश्चन में मैंने आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन करवा दिए क्योंकि ये क्वेश्चन पिछले एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, तो आपको ये भी याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Where does the Sutlej river originates? Correct answer is option A, Rakshatal in Tibet. तो तिब्बत में फ्रेंड्स एक रक्सताल जगह है, वहाँ से सतलुज रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको इसका ओरिजिन पॉइंट्स बता देता हूँ डिटेल में फ्रेंड्स सतलुज रिवर का। तो ये तिब्बत में जो मानसरोवर है उसके पास ही जगह है रक्सताल, वहाँ से निकलती है ये सतलुज रिवर। और इसकी जो एस्चुरी है फ्रेंड्स या माउथ है तो चेनाब रिवर में जाकर ये गिर जाती है। तो चेनाब रिवर अब मैं आपको मैप के थ्रू बताता हूँ। तो सतलुज रिवर फ्रेंड्स यहाँ से निकलती है मानसरोवर से तिब्बत में, और यहाँ से होते होते ये आगे जाकर ये चेनाब रिवर, ये जो चेनाब रिवर है ये यहाँ से आ रही है, तो इसमें जाकर ये मिल जाती है। फिर चेनाब आगे जाकर इंडस में, ये ऊपर से इंडस आई तो इंडस में मिलकर ये फिर आगे जाकर अरेबियन सी में गिर जाती है। तो एस्चुरी पॉइंट है इसका फ्रेंड्स चेनाब रिवर, तो एस्चुरी पॉइंट है चेनाब रिवर, ओरिजिन है तिब्बत में, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स सतलुज के ऊपर ही भाखड़ा नंगल डैम है, ये आपको याद रखना है। काफ़ी सारे एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि भाखड़ा नंगल डैम किस रिवर के ऊपर है, तो ये सतलुज रिवर के ऊपर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं friends, where does the Ravi river originates? Correct answer is option D, Rohtang pass in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का जो फ्रेंड्स रोहतांग पास है वहाँ से रावी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डिटेल में रावी रिवर के बारे में बताता हूँ। इसका ओरिजिन है फ्रेंड्स जो हिमाचल प्रदेश का कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर रोहतांग पास है, तो वहाँ से ये रावी रिवर निकलती है। और इसका भी estuary point friends Chenab river है नियर पर, कहाँ पर है ये? पंजनाद पाकिस्तान। कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं कि पाकिस्तान में किस जगह पे जाकर ये चेनाब में मिलती है, तो पंजनाद जगह का नाम है, वहाँ पर जाकर ये चेनाब में मिल जाती है रावी रिवर। अब मैं आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ। तो ये रही फ्रेंड्स रावी रिवर, ये हिमाचल से निकलकर फिर पाकिस्तान में एंटर करती है। एस्चुरी पॉइंट आ गया इसका चेनाब में, और चेनाब आगे जाकर इंडस में मिल जाती, सतलुज, फिर सतलुज में इंडस, फिर वो आगे जाकर अरेबियन सी में गिर जाएगी। तो ओरिजिन पॉइंट है इसका ये, और एस्चुरी है इसका चेनाब रिवर। तो ये आपको याद रखना है रावी रिवर के बारे में। Next question, what is the origin of Beas river? Correct answer is option A, Beas Kund in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का जो फ्रेंड्स ब्यास कुंड है वहाँ से ब्यास नदी का उद्गम स्थल यानी कि वहाँ से निकलती है ये, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको ओरिजिन डिटेल में बता देता हूँ ब्यास रिवर का। तो ये जो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश का रोहतांग पास है उसके नियर एक लोकेटेड है ब्यास कुंड, वहाँ से ये निकलती है ब्यास रिवर, और इसका जो एस्चुरी पॉइंट है वो है सतलुज रिवर। तो ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको मैप के थ्रू भी बता देता हूँ। तो ब्यास रिवर फ्रेंड्स यहाँ से निकलती है ये, यहाँ से निकल कर ये फिर सतलुज में एस्चुरी होगी, तो ये इसका एस्चुरी पॉइंट, और ये इसका ओरिजिन पॉइंट, तो ये आपको याद रखने हैं। Next question, where does the river Jhelum originates? Correct answer is option B, Sheshnag lake in Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर में फ्रेंड्स जो शेषनाग लेक है वहाँ से झेलम नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको झेलम नदी के बारे में डिटेल में बता देता हूँ इसका ओरिजिन फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो वेरीनाग जम्मू कश्मीर के पास है वहाँ पे एक शेषनाग लेक है, वहाँ से ये रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। और एस्चुरी पॉइंट है इसका चेनाब रिवर में, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको झेलम रिवर के बारे में मैप के थ्रू भी समझा देता हूँ फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर से निकलती है, यहाँ से ये निकली इंडिया से, फिर ये पाकिस्तान में एंटर करी, पाकिस्तान में एंटर करके ये फिर चेनाब में मिल जाएगी। तो चेनाब रिवर इसका एस्चुरी पॉइंट है और ओरिजिन पॉइंट है इसका जम्मू एंड कश्मीर में, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं friends, what is the origin of Chenab river? Important question है। Correct answer is option C, Baralacha pass in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का जो बारालांचा पास है फ्रेंड्स, वहाँ से चेनाब नदी का उद्गम स्थल यानी कि वहाँ से निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको फ्रेंड्स चेनाब रिवर के ओरिजिन के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो हिमाचल प्रदेश का लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर जो अपर हिमालयाज़ हैं वहाँ पर दो नदियों का संगम होता है। तो वो दो नदियाँ हैं तंडी चंद्रा एंड भागा रिवर्स। तो इन दोनों का जब संगम होता है तो वहाँ से चेनाब रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे हम बारालांचा पास भी कह देते हैं। इसका एस्चुरी है फ्रेंड्स, ये सतलुज रिवर को जाकर आगे मिलती है। तो अब मैं आपको मैप के थ्रू भी बता देता हूँ चेनाब रिवर का ओरिजिन के बारे में। तो फ्रेंड्स ये है चेनाब रिवर, यहाँ से चेनाब रिवर निकलती है आपकी हिमाचल से, फिर आगे जाकर ये सतलुज रिवर में मिल जाती है, ठीक है। तो इसका एस्चुरी पॉइंट है सतलुज और ये निकलेगी हिमाचल प्रदेश से। Next question, where does river Ganga originates? Correct answer is option B, Gangotri glacier in Uttarakhand. तो उत्तराखंड में जो गंगोत्री ग्लेशियर है वहाँ से गंगा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ इसके ओरिजिन के बारे में। फ्रेंड्स गोमुख एक जगह है उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड में, उसके नियर है ये गंगोत्री ग्लेशियर, वहाँ से गंगा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी जो पॉइंट है वो है बे ऑफ बंगाल, और वहाँ पर इसे मेघना के नाम से जाना जाता है। ये भी काफ़ी सारे पिछले एग्जाम्स में पूछा गया है कि बे ऑफ बंगाल वाली तरफ जाती हुई गंगा को हम क्या कहते हैं, तो उसे हम मेघना कहते हैं, तो ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको गंगा की लोकेशन भी बता देता हूँ फ्रेंड्स यहाँ से। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपकी गंगा निकलती है, यहाँ से गंगा निकल कर आगे जाकर ये फिर सीधा बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। तो ये इसका एस्चुरी पॉइंट है और ये इस सॉरी ये इसका ओरिजिन पॉइंट है और ये इसका एस्चुरी पॉइंट है। Next question, what is the origin of river Yamuna? Correct answer is option C, Yamunotri glacier in Uttarakhand. तो उत्तराखंड में जो यमुनोत्री ग्लेशियर है वहाँ से रिवर गंगा निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ फ्रेंड्स इसके ओरिजिन के बारे में। तो फ्रेंड्स यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, ये आपको याद रखना है। और इसका मुहाना यानी कि एस्चुरी, हिंदी में लिखा गया है ये, तो एस्चुरी है इसका इन गंगा इन प्रयागराज। तो प्रयागराज में जहाँ गंगा है वहाँ पे जाकर ये यमुना नदी गंगा के साथ मिल जाती है। तो अब मैं आपको यमुना नदी के बारे में बता देता हूँ फ्रेंड्स। तो ये रहा फ्रेंड्स यमुना का ओरिजिन पॉइंट, यहाँ से यमुना चलकर आगे जाकर यहाँ पर ये है फ्रेंड्स प्रयागराज, और यहाँ पर गंगा के साथ मिलकर फिर ये आगे जाकर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। तो इसका एस्चुरी पॉइंट गंगा रिवर ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Where does the Chambal river originates? Correct answer is option A, Janpau hills in Madhya Pradesh. तो एमपी में फ्रेंड्स जानपव हिल्स हैं, वहाँ से चंबल नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको चंबल नदी के ओरिजिन के बारे में डिटेल में बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो चंबल नदी है ये मध्य प्रदेश में माओ एक जगह है, वहाँ पर हिल्स हैं जानपाओ के, वहाँ से ये निकलती है चंबल नदी, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी पॉइंट है फ्रेंड्स यमुना नदी में नियर इटावा इन उत्तर प्रदेश, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको चंबल नदी के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मैप के थ्रू बता देता हूँ। तो चंबल नदी फ्रेंड्स मऊ मध्य प्रदेश से निकलती है ये, तो ये है फ्रेंड्स चंबल नदी, और आगे जाकर ये यमुना में मिल जाती है। Next question, where does Ghaghara, जिसे कि करनाली रिवर भी कहते हैं, originates? Correct answer is option D, Mansarovar lake in Tibet. तो तिब्बत में मानसरोवर जो लेक है वहीं से ही घाघरा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ घाघरा रिवर के ओरिजिन के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो तिब्बत में मानसरोवर लेक है उसके करीब मापछा चुंग एक जगह है, वहाँ से ये रिवर घाघर नदी निकलती है, ये आपको याद रखनी है। और इसका एस्चुरी पॉइंट है friends in the river of Ganga on the borders of Saran and Ballia districts. तो मैं आपको घग्गर नदी के बारे में बता देता हूँ। तो ये है फ्रेंड्स ओरिजिन पॉइंट घाघरा नदी का, यहाँ से निकलकर ये तिब्बत से आगे जाकर गंगा में मिल जाती है, तो ये आपको याद रखना है। Next question, what is the origin of Gandak river? Correct answer is option A, Dhaulagiri mountains in Nepal Himalayas. तो नेपाल में जो हिमालयस हैं वहाँ वहाँ पे एक धौलागिरी माउंटेन है, वहाँ से गंडक नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको गंडक नदी के बारे में डिटेल ओरिजिन के बारे में बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट हैं जो नेपाल हिमालयस में, वहाँ से ये निकलती है रिवर गंडक नदी, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी पॉइंट है in river Ganga at Sonpur near Patna, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं अब आपको मैप के थ्रू भी बता देता हूँ गंडक नदी के ओरिजिन पर। तो ये यहाँ से निकलती है फ्रेंड्स तिब्बत से, यहाँ से निकलकर ये आगे जाकर गंगा में मिल जाती है। Next question, where does the Kosi river originates? Correct answer is option C, Arundhara Nepal. तो अरुणधारा एक जगह है फ्रेंड्स नेपाल में, वहाँ से ये कोसी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो कोसी नदी का ओरिजिन है अरुणधारा नेपाल। एस्चुरी पॉइंट है इसका river Ganga, south west of Karagol in Bihar. तो मैं अब आपको मैप के थ्रू कोसी नदी के बारे में बता देता हूँ। तो ये नेपाल से निकलती है कोसी नदी। तो ये रहा फ्रेंड्स कोसी नदी का ओरिजिन पॉइंट्स, यहाँ से होकर ये फिर आगे जाकर गंगा में मिल जाती है। Next question, where does the Betwa river originates? Correct answer is option A, Vindhyachal hills in MP. तो मध्य प्रदेश के जो विंध्याचल हिल्स हैं वहाँ से बेतवा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो बेतवा नदी का ओरिजिन क्या है? Vindhyachal mountains in MP. Estuary है इसका यमुना रिवर नियर हमीरपुर, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको मैप में बता देता हूँ बेतवा नदी के बारे में। तो ये एमपी से निकलती है फ्रेंड्स यहाँ से, और फिर आगे जाकर यमुना में मिल जाती है। Next question, what is the origin of Son river? Correct answer is option C, Amarkantak hills in MP. तो मध्य प्रदेश के जो अमरकंटक हिल्स है वहाँ से ये सोन नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो सोन रिवर का ओरिजिन पॉइंट है friend hills of Amarkantak in MP, और एस्चुरी पॉइंट है इसका गंगा एट दानापुर नियर पटना, ये आपको याद रखना है। तो ये है फ्रेंड्स एमपी में अमरकंटक हिल्स के नियर सोन नदी का ओरिजिन पॉइंट, और ये आगे जाकर यमुना में मिल जाती है। फ्रेंड्स काफ़ी सारे बच्चे कमेंट में हमें पीडीएफ के लिए बोल रहे थे, तो आपका ये प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दिया है। तो आप टेलीग्राम पर हमसे जुड़ सकते हैं, ये है हमारा टेलीग्राम का channel name Ravi Aditi classes. यहाँ पर हम आपको डेली जो भी वीडियो अपलोड करते हैं उसका लिंक भी आपको प्रोवाइड करवाएंगे ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिल पाए, और उसी वीडियो का हम आपको पीडीएफ भी यहाँ पर सेंड करते हैं, तो आपकी पीडीएफ की प्रॉब्लम को हमने सॉल्व कर दिया है। तो आप इस चैनल का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where does Gomti river originates? Correct answer is option A, Wular lake in Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश का जो फुलर लेक है वहाँ से गोमती नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो गोमती नदी का ओरिजिन है friends Wular lake, Pilibhit district in Uttar Pradesh, और माउथ या फिर एस्चुरी है इसका Ganga river near Ghazipur. Next question, where does Sharda river originates? Correct answer is option B, Kalapani region of Pithoragarh in Uttarakhand. तो उत्तराखंड का जो पिथौरागढ़ का कालापानी रीजन है वहाँ से शारदा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो शारदा नदी का ओरिजिन है Kalapani region of Pithoragarh Uttarakhand, mouth है इसका काली रिवर और Ghaghara river.
Next question, where does the Teesta river originates? Correct answer is option A, Pauhunri glacier in Sikkim. तो सिक्किम में जो पाउहुनरी ग्लेशियर है वहाँ से तीस्ता नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो तीस्ता नदी का ओरिजिन है friends Pauhunri glacier in Sikkim, estuary है इसका Brahmaputra river in Bangladesh. Next question, what is the origin of Ramganga river? Correct answer is option B, Dodhatoli hill in Uttarakhand. तो उत्तराखंड के जो दोधातोली हिल्स हैं वहाँ से रामगंगा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो रामगंगा नदी का ओरिजिन है friends Dodhatoli hill in Pauri Garhwal district of Uttarakhand state और एस्चुरी है इसका river Ganga near Kannauj. Next question, Kali river in Karnataka originates from? Correct answer is option A, Kushvali in Karnataka. तो कर्नाटक में कुशवाली जगह है, वहाँ से काली नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो काली नदी का ओरिजिन पॉइंट है Kushvali, Uttara Kannada district of Karnataka और एस्चुरी है इसका अरेबियन सी, ये आपको याद रखना है। Next question, what is the origin of Mahananda river? Correct answer is option C, Darjeeling hill. तो दार्जिलिंग हिल से फ्रेंड्स महानंदा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो महानंदा नदी का ओरिजिन है फ्रेंड्स दार्जिलिंग हिल्स और एस्चुरी पॉइंट है इसका river Ganga near Farakka West Bengal, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where does the Brahmaputra river originates? Correct answer is option A, Mansarovar lake in Tibet. तो तिब्बत में जो फ्रेंड्स मानसरोवर लेक है वहाँ से ब्रह्मपुत्र रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन देता हूँ ब्रह्मपुत्र रिवर के ओरिजिन के बारे में। तो फ्रेंड्स जो मानसरोवर लेक है तिब्बत में, वहाँ पे एक चेम्युंगडंग ग्लेशियर है, वहाँ से ये ब्रह्मपुत्र रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी है friends Padma river in the name of Yamuna. Yamuna को पद्मा रिवर कहा जाता है। और फिर पद्मा और मेघना यानी कि यमुना और गंगा दोनों ही ब्रह्मपुत्र के साथ मिलकर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती हैं। अब मैं आपको मैप के थ्रू भी समझा देता हूँ फ्रेंड्स। तो तिब्बत से फ्रेंड्स ये निकलती है ब्रह्मपुत्र रिवर और तिब्बत में इसे फ्रेंड्स सैंगपो रिवर कहते हैं, जैसे ये नाम लिखा हुआ है। तो ये यहाँ से होकर होकर तिब्बत में अरुणाचल से प्रदेश प्रवेश करती है इंडिया में। फिर यहाँ से ये ये भी ब्रह्मपुत्र रिवर ही है। फिर ये आगे जाकर पद्मा और मेघना यानी कि गंगा और यमुना से मिल जाती हैं, क्योंकि ये जो है ये बांग्लादेश में नाम है इनके। तो फिर यहाँ से ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है Brahmaputra river. Next question, where does the Narmada river originates? Correct answer is option A, Amarkantak hills in Madhya Pradesh. तो एमपी में जो फ्रेंड्स अमरकंटक हिल्स हैं वहाँ से नर्मदा रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है।
तो नर्मदा रिवर का ओरिजिन है friends Amarkantak hills of MP और एस्चुरी है इसका Gulf of Khambhat in Arabian Sea. तो ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ नर्मदा रिवर के बारे में। तो फ्रेंड्स ये है एमपी से ये निकलती है अमरकंटक हिल से, फिर ये वेस्ट की तरफ फ्लो करती हुई अरेबियन सी में गिर जाती है। तो ये आपको याद रखना है। लेकिन इसका एस्चुरी पॉइंट यहाँ पे गल्फ ऑफ खंबत है, क्योंकि यहाँ पे ये गल्फ ऑफ खंबत है, तो यहाँ से ये होकर अरेबियन सी में गिर जाती है। Next question, what is the origin of Tapti river? Correct answer is option D, Betul district of MP. तो एमपी में जो फ्रेंड्स बैतूल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से ताप्ती नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है, Important question है ये। तो ओरिजिन है फ्रेंड्स ताप्ती नदी का Betul district of MP, estuary है इसका Gulf of Khambhat, Arabian Sea, same to same like Narmada river, तो ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको ताप्ती नदी के बारे में यहाँ पे बता देता हूँ फ्रेंड्स। तो ये है फ्रेंड्स ताप्ती नदी, यहाँ से ये निकलती है एमपी से, फिर ये आगे जाकर गल्फ ऑफ खंबत में एस्चुरी पॉइंट है और आगे जाकर ये अरेबियन सी में गिर जाती है। Next question, where does the Mahanadi originates? Correct answer is option B, Sihawa range Chhattisgarh. तो फ्रेंड्स जो छत्तीसगढ़ के सिहावा रेंज है वहाँ से महानदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो महानदी का ओरिजिन है friends Sihawa range of Chhattisgarh, estuary है इसका बे ऑफ बंगाल, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ फ्रेंड्स महानदी के बारे में। तो फ्रेंड्स महानदी छत्तीसगढ़ से निकलती है, यहाँ से महानदी निकलती है, फिर आगे जाकर ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। Next question, what is the origin of Shipra river? Correct answer is option D, Kakri Bardi hill in MP. तो जो मध्य प्रदेश के काकरी बर्दी हिल्स हैं फ्रेंड्स वहाँ से शिप्रा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं डिटेल में बता देता हूँ आपको शिप्रा नदी के ओरिजिन के बारे में। तो फ्रेंड्स जो इंदौर डिस्ट्रिक्ट है एमपी की, वहाँ पे काकरी बर्दी हिल्स हैं, वहाँ से ये शिप्रा नदी निकलती है और ये इसका एस्चुरी पॉइंट है चंबल रिवर में, तो ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ शिप्रा नदी के बारे में। तो फ्रेंड्स ये एमपी से निकलती है, ये है शिप्रा नदी और आगे जाकर चंबल नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where does the Mahi river originates? Correct answer is option C, Vindhyachal mountain in MP. तो एमपी में फ्रेंड्स जो विंध्याचल माउंटेन है वहाँ से माही नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो माही नदी का ओरिजिन है friends Vindhyachal mountain range. Friends जो एमपी में है वहाँ पे एक और हिल है विंध्याचल माउंटेन रेंज की, अमरोक हिल, वहाँ पे एक मेहद लेक है, वहाँ से ये माही नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी है Gulf of Khambhat Arabian Sea में। Next question, What is the origin of Luni river? Correct answer is option A, Aravalli range in Rajasthan. तो राजस्थान का जो फ्रेंड्स अरावली रेंज है वहाँ से लूनी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो लूनी रिवर का ओरिजिन है friends Nag hills of Aravalli range of Ajmer Rajasthan, estuary है इसका और ये मर्ज कर जाती है फ्रेंड्स रन ऑफ कच्छ में जाकर, ये आपको याद रखना है। Next question, where does the Shetrunji river originates? Correct answer is option A, Dhalkahwa in Gujarat. तो दलकहवा एक जगह है फ्रेंड्स गुजरात, वहाँ से शत्रुंजी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो इसका ओरिजिन है friends Dhalkahwa, Amreli district in Gujarat और एस्चुरी है इसका gulf of Khambhat in Arabian sea. Next question, what is the origin of Sankosh river? Correct answer is option B, Himalayan range in Bhutan. तो भूटान में जो फ्रेंड्स हिमालयन रेंज है वहाँ से संकोश नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो संकोश नदी का ओरिजिन है Himalayan range of Bhutan, estuary है इसका ब्रह्मपुत्रा इन असम, तो ये आपको याद रखना है। Next question, where does Rupnarayan river originates? Correct answer is option C, Tilbani hills in Jharkhand. तो जो तिलबानी हिल्स है फ्रेंड्स झारखंड के, वहाँ से रूपनारायण नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो रूपनारायण नदी निकलती है Tilbani hills of Jharkhand, estuary है इसका हुगली रिवर, ये आपको याद रखना है। Next question, what is the origin of Ken river? Correct answer is option B, Kaimur hill in MP. तो मध्य प्रदेश के जो कैमूर हिल्स हैं वहाँ से केन नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो केन नदी का ओरिजिन है friends Kaimur hill in MP और एस्चुरी है इसका Yamuna river. Next question, where does the Damodar river originates? Correct answer is option C, Chota Nagpur plateau in Jharkhand. तो झारखंड का फ्रेंड्स जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है वहाँ से दामोदर नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो दामोदर नदी का ओरिजिन है friends Palamu district of Chota Nagpur plateau of Jharkhand, तो वहाँ से निकलती है ये, और एस्चुरी है इसका Hooghly river in West Bengal, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको मैप के थ्रू भी बता देता हूँ दामोदर नदी के बारे में। तो फ्रेंड्स झारखंड से निकलती है ये दामोदर नदी, यहाँ से होते होते ये फिर आगे जाकर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, ये आपको याद रखना है। Next question, what is the origin of Sabarmati river? Correct answer is option A, Aravalli range in Rajasthan. तो जो फ्रेंड्स राजस्थान के अरावली पहाड़ियाँ हैं वहाँ से साबरमती नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो साबरमती नदी का ओरिजिन है friends Aravalli range in Udaipur district of Rajasthan, estuary है इसका gulf of Khambhat in Arabian sea. Next question, what is the origin of Krishna river? Correct answer is option D, Western Ghats Mahabaleshwar. तो जो फ्रेंड्स वेस्टर्न घाट महाबलेश्वर है वहाँ से ओरिजिन पॉइंट है कृष्णा नदी का, ये आपको याद रखना है। मैं आपको कृष्णा नदी के ओरिजिन के बारे में बताता हूँ friends. Western Ghats near Mahabaleshwar in Maharashtra, estuary है इसका बे ऑफ बंगाल, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको कृष्णा नदी के ओरिजिन के बारे में मैप के थ्रू बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ से कृष्णा नदी निकलती है, यहाँ से आगे जाकर ये फिर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है।
Next question, where does the Godavari river originates? Correct answer is option A, Trimbakeshwar hill in Maharashtra. तो महाराष्ट्र के जो फ्रेंड्स त्र्यंबकेश्वर हिल्स हैं वहाँ से गोदावरी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स गोदावरी को दक्षिण गंगा भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स ये दूसरी लार्जेस्ट रिवर है भारत की, ये भी आपको याद रखना है, second largest river in India. तो ये दो पॉइंट आपको इसके बारे में याद रखने हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। तो गोदावरी नदी के ओरिजिन के बारे में अब आपको बता देता हूँ। तो गोदावरी नदी friends Trimbakeshwar hills near Nashik district of Maharashtra से निकलती है और एस्चुरी है इसका बे ऑफ बंगाल, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको गोदावरी के बारे में बता देता हूँ फ्रेंड्स मैप के थ्रू। तो फ्रेंड्स यहाँ से गोदावरी निकलती है और फिर आगे जाकर ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। Next question, what is the origin of Wainganga river? Correct answer is option B, Barath hill in Rajasthan. तो जो बैरथ हिल्स हैं फ्रेंड्स राजस्थान में, वहाँ से वानगंगा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो वानगंगा का ओरिजिन है फ्रेंड्स राजस्थान के hills of Barath near Jaipur और एस्चुरी है इसका रिवर यमुना, ये आपको याद रखना है। Next question, where does the Kaveri river originates? Correct answer is option A, Brahmagiri hills in Karnataka. तो जो कर्नाटक के ब्रह्मगिरी हिल्स हैं फ्रेंड्स वहाँ से कावेरी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो कावेरी नदी का ओरिजिन है friends Brahmagiri hills in Coorg district of Karnataka और एस्चुरी है इसका बे ऑफ बंगाल, ये आपको याद रखना है। तो कावेरी नदी के बारे में अब आपको मैप के थ्रू बता देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ से ये कावेरी नदी निकलती है और बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। Next question, what is the origin of Tungabhadra river? Correct answer is option A, Western Ghat hills in Karnataka. तो जो फ्रेंड्स कर्नाटक में वेस्टर्न घाट्स हिल्स हैं वहाँ से तुंगभद्रा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो तुंगभद्रा नदी का ओरिजिन है friends Western Ghat hills in Karnataka, estuary है इसका कृष्णा रिवर, ये आपको याद रखना है। तो अब मैं आपको तुंगभद्रा नदी के बारे में मैप के थ्रू भी बता देता हूँ। तो ये रहा फ्रेंड्स वेस्टर्न घाट्स, यहाँ से तुंगभद्रा नदी निकलती है और कृष्णा में जाकर मिल जाती है, ये आपको याद रखना है। Next question, what is the origin of Sharavathi river? Correct answer is option D, Shimoga district of Karnataka. तो कर्नाटक में जो फ्रेंड्स शिमोगा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से शरावती नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो शरावती नदी का ओरिजिन है Shimoga district of Karnataka, estuary है इसका अरेबियन सी में। Next question, what is the origin of Vaigai river? Correct answer is option C, Varshandu hills in Tamil Nadu. तो जो तमिलनाडु के वर्षांदु हिल्स हैं फ्रेंड्स वहाँ से वागई नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो वागई नदी का ओरिजिन है वर्षांदु हिल्स नियर तमिलनाडु और एस्चुरी है इसका बे ऑफ बंगाल में। Next question, what is the origin of Mandovi river? Correct answer is option B, Jamboti Ghats in Karnataka. तो जम्बोती घाट्स जो है फ्रेंड्स कर्नाटक में, वहाँ से मांडवी नदी निकलती है, ये आपको या, याद रखना है। तो मांडवी नदी का ओरिजिन है Jamboti Ghat in Belgaum district in Karnataka और एस्चुरी है इसका अरेबियन सी में। Next question, where does the Vaitarna river originates? Correct answer is option B, Trimbak hills in Maharashtra. तो जो महाराष्ट्र के त्र्यंबक हिल्स हैं वहाँ से वैतरना नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो वैतरना नदी का ओरिजिन है Trimbak hills Nashik district in Maharashtra और एस्चुरी है इसका अरेबियन सी में। Next question, what is the origin of Bhadar river? Correct answer is option C, Rajkot Gujarat. तो गुजरात में जो राजकोट जगह है वहाँ से भादर नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो भादर नदी का ओरिजिन है राजकोट गुजरात, एस्चुरी है अरेबियन सी में, ये आपको याद रखना है। Next question, where does the Vedati river originates? Correct answer is option A, Hubli Karnataka. तो जो हुबली कर्नाटक है वहाँ से वेदती नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो वेदती नदी का ओरिजिन है हुबली इन कर्नाटक और एस्चुरी है इसका अरेबियन सी में। Next question, what is the origin of Bharatpuzha river that is also known as Ponnani river? तो correct answer is option D, Anamalai hills in Tamil Nadu. तो जो अनामलाई हिल्स हैं तमिलनाडु में वहाँ से भारतपुझा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो भारतपुझा नदी का ओरिजिन है अन्नामलाई हिल्स, एस्चुरी है इसका भी अरेबियन सी में। Next question, where does the Swarnarekha river originates? Correct answer is option C, Chota Nagpur plateau in Jharkhand. तो झारखंड में जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है वहाँ से स्वर्ण रेखा रिवर निकलती है, ये आपको याद रखना है। और इसका एस्चुरी है फ्रेंड्स बे ऑफ बंगाल में। Next question, what is the origin of Baitarani river? Correct answer is option C, Keonjhar hills in Odisha. तो जो ओडिशा के क्योंझर हिल्स हैं वहाँ से वैतरणी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो और इसका एस्चुरी है फ्रेंड्स बे ऑफ बंगाल में। Next question, where does the Brahmani river originates? Correct answer is option A, at the confluence of southern Koel and Shankh rivers in Odisha. तो ये आपको याद रखना है, ये ओरिजिनेशन पॉइंट है ब्रह्मणी रिवर का, ये आपको याद रखना है। और एस्चुरी है इसका फ्रेंड्स बे ऑफ बंगाल में। Next question, what is the origin of Vamsadhara river? Correct answer is option D, Kalahandi in Odisha. तो ओडिशा के कालाहांडी से फ्रेंड्स वंशधारा नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। और एस्चुरी है इसका बे ऑफ बंगाल में।
Next question, where does the Palar river originates? Correct answer is option B, Chikballapur in Karnataka. तो कर्नाटक में फ्रेंड्स चिकबल्लापुर एक जगह है, वहाँ से पलार नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। ये इसका ओरिजिन पॉइंट है और एस्चुरी है इसका बे ऑफ बंगाल में। Next question, where does the Periyar river originates? Important question है फ्रेंड्स और ये रिवर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती है। Correct answer is option A, Anamalai Western Ghats. तो पेरियार रिवर का ओरिजिन है फ्रेंड्स अनामलाई वेस्टर्न घाट्स में और एस्चुरी है इसका लेक वेम्बनाड, ये आपको याद रखना है। तो पेरियार रिवर के बारे में अब मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स। तो ये है फ्रेंड्स पेरियार रिवर, यहाँ से ये निकलती है। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, what is the origin of Tamraparni river? Correct answer is option A, Alwarkurichi in Western Ghats in Tamil Nadu. तो तमिलनाडु के जो वेस्टर्न घाट है वहाँ पे अलवर कुरिची जगह है, वहाँ से ताम्रपर्णी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना है। तो इसका ओरिजिन है अलवर कुरिची तमिलनाडु और एस्चुरी है इसका बे ऑफ मन्नार या फिर बे ऑफ बंगाल, तो ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स अब इस वीडियो का एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया जो कि है रिवीजन पार्ट, जिसमें मैं आपको ऊपर पढ़ाए क्वेश्चंस का फटाफट रिवीजन करवाने वाला हूं ताकि आपको ये क्वेश्चंस इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाएं और अच्छे से याद भी हो जाएं। तो चलिए रिवीजन पार्ट शुरू करते हैं। Where does the Indus river originate from? Mansarovar lake, Tibet. Where does the origin of Sutlej river? Rakshatal, Tibet. Where does Jhelum river originate from? Sheshnag lake, Jammu and Kashmir. What is the origin of Chenab River? Baralacha Pass, Himachal Pradesh. Where does Ravi River originates? Rohtang Pass, Himachal Pradesh. What is the origin of Beas River? Beas Kund in Himachal Pradesh. Where does River Ganga originates? Gangotri Glacier in Uttarakhand. What is the origin of River Yamuna? Yamunotri Glacier in Uttarakhand. Where does the Chambal River originates from? Janapav Hill in Madhya Pradesh. Ghaggar, that is known as Karnali River, originates from Mansarovar Lake in Tibet. What is the origin of Gandak River? Dhaulagiri Mountains in Nepal Himalayas. Where does Kosi River originates? Arundhara in Nepal. Where does Betwa River originates? Vindhyachal Hill in Madhya Pradesh. What is the origin of Son River? Amarkantak Hill in Madhya Pradesh. Next question. Gomti River originates from Fuller Lake in Uttar Pradesh. Where does Teesta River originates from? Pauhunri Glaciers in Sikkim. What is the origin of Ramganga River? Dudhatoli Hill in Uttarakhand. From where does Sharda River originates? Kalapani region of Pithoragarh in Uttarakhand.
Where does Kali River in Karnataka originates? Kushvali in Karnataka. What is the origin of Mahananda River? Darjeeling Hills. Where does the Brahmaputra River originates from? Mansarovar Lake in Tibet. Where does Narmada River originates? Amarkantak Hills in MP. What is the origin of Tapti River? Betul district in MP. Where does Mahanadi originates from? Sihawa Range in Chhattisgarh. What is the origin of Shipra River? Kakri Bardi Hill in Madhya Pradesh. Where does Mahi River originates? Vindhyachal Mountains in MP. What is the origin of Luni River? Aravalli Range in Rajasthan. Where does Shatrunji River originates? Dalkahwa in Gujarat. What is the origin of Sankosh River? Himalaya Range in Bhutan. Where does the Rupnarayan River originates? Tilbani Hills in Jharkhand. Next question. What is the origin of Ken River? Kaimur Hills in MP. Damodar River originates from Chota Nagpur Plateau in Jharkhand. What is the origin of Sabarmati River? Aravalli Range in Rajasthan. What is the origin of Krishna River? Western Ghats, Mahabaleshwar. Where does Godavari River originates? Trimbakeshwar Hills in Maharashtra. What is the origin of Vanganga River? Barath Hill in Rajasthan. Where does River Kaveri originates? Brahmagiri Hills in Karnataka. What is the origin of Tungabhadra River? Hills of Western Ghat in Karnataka. What is the origin of Shravati River? Shimoga district in Karnataka. What is the origin of Vaigai River? Varshandu Hill in Tamil Nadu. What is the origin of Mandvi River? Jamboti Ghat in Karnataka. Where does Vaitarna River originates? Trimbak Hill in Maharashtra. What is the origin of Bhadar River? Rajkot in Gujarat. Where does Bedati River originates? Hubli, Karnataka. What is the origin of Bharat Puja River that is known as Ponani River? Annamalai Hills in Tamil Nadu. Where does the Swarnarekha River originates? Chota Nagpur Plateau in Jharkhand. What is the origin of Baitarani River? Keonjhar Hill in Odisha. Where does the Brahmani River originates? Southern Kiul and Shankh rivers in Odisha. What is the origin of Vanshadhara River? Kalahandi in Odisha. Where does Palar River originates?
Chikballapur in Karnataka. What is the origin of Tamraparni river? Alwarkurichi in Western Ghats in Tamil Nadu. Periyar river originates from Annamalai in Western Ghats. तो ये था फ्रेंड्स रिवीजन पार्ट। अब इस वीडियो का एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया जो कि है टेस्ट पार्ट, जिसमें मैं आपसे ऊपर पढ़ाए क्वेश्चंस में से किन्हीं दो क्वेश्चंस का टेस्ट लेने वाला हूं और आपको हमारे टेस्ट के क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, क्वेश्चन नंबर लिख के उसके सामने सही आंसर। तो टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, where does the Sutlej river originates? Your options are. Second question, where does Indus river originates? Your options are. तो ये था टेस्ट पार्ट। फ्रेंड्स आपके लिए गुड न्यूज़ है कि हमारा टेलीग्राम का चैनल भी ओपन हो चुका है। ये है टेलीग्राम चैनल का नाम Ravi Aditi Classes. यहाँ पर हम आपको डेली वीडियो का लिंक भी प्रोवाइड करवाते हैं, जिससे आपको डेली नोटिफिकेशन मिल जाएगी हमारी वीडियो की, और इसका पीडीएफ भी आपको हम डेली प्रोवाइड करवाएंगे। तो आपकी पीडीएफ की प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दी है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको ओरिजिन्स ऑफ indian river काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.